जबलपूर में रविवार की साम को मांसून की आमद दज हुई और इसी के साथ हाथ सून की भी शुरुवात हो गई साम पांच बजे ही आसमान में काले बादल चा गए और घुप अंधेरा हो गया इसी के दोरान एक इसकूल की जरजर दीवार सड़क की किनारे खड़ी कारों पर गिर गई दरसल नेपियर टाउन इलाके में इस्तिद नवीन विद्या भवन इसकूल की जरजर दीवार ढगई दीवार गिरते समय वहाँ पर मौजूद कोई नहीं था लेकिन बाउनरी वाल की किनारे खड़ी चार कारें जरूर छटिग्रस्थ हो गई राशल इसकूल के सामने रहने वाले प्रतीक सहनी की दो कारें एवन एक निजी कार्याले के कर्मचारी की दो गाडियां खड़ी हु incubi थी जो चतिगरस्थ हो गई इस्कूल की दिवार करीब दो फीट चोरी थी जो कई सालों से जरजर है और इस्कूल प्रवंदन भी इससे वाकिफ है बावजुदिस के दिवार को ना तो सुरच्छे तरीके से हटाया गया और ना ही उसकी मरमत कराई गई इसका खामियाजा कार मालिकों को भुगतना पड़ रहा है चार गाडियां नहां पे खराब हुई है लापर वाई है स्कूल वालों की ना उस बाउंडरी को देखेंगे ना बनाएंगे और हम लोगों को इसका प्रॉबलम फेसकर भी बढ़ रही है हमारी गाडियां पूरी डैमेज हो गई है इसकी भरपाई कॉन करेगा कितनी क्या लगता है कि पहले से क्रैक था या बाउंडरी छतिक्रस थी कभी ऐसा कुछ विल्कुल क्रैक्स थे पहले से ना स्कूल वालों ने ध्यान दिया ना कुछ किया आज सुबह भी शायद आप लोगों ने चर्चक ही थी इस बारे में कोई लोग खड़े देखके बात कर रह है कि उसके बाद भी कोई सब्सक्राइब नहीं कोई कुछ नहीं